उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और उसकी तैयारी करने वाले सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, कोविड 19 के प्रभाव के कारण से सभी परीक्षाएँ लगभग लगभग टल चुकी हैं और इस प्रक्रिया में बच्चों को किसी भी तरीके की समस्या ना हो, आयोग अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन भी कर रहे हैं। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन करते हुए, जैसे संघ लोक सेवा आयोग का नया कैलेंडर आया था, उसी तरीके से UPPSC ने भी अपना नया एग्जाम कैलेंडर जारी कर दिया है। और ये एग्ज़ाम कैलेंडर अभी आज ही आया, नौ जून को ही आया है। आप एक बार इसको सत्यापित कर सकते हैं, UPPSC की साइट में जा सकते हैं, U P P S C N I C dot in में जाएंगे तो वहाँ पे आपको ये कैलेंडर मिल जाएगा, एग्ज़ाम कैलेंडर। तो अपडेटेड एग्ज़ाम कैलेंडर है और जो भी एग्ज़ाम इम्पॉर्टेंट है उन सभी एग्ज़ाम को लेकर के कौन कौन सी तिथियां हैं, इन सभी तिथियों को आप एक बार ध्यान से देख लीजिएगा। तो मैं एक बार आपको जानकारी भी देना आवश्यक समझता हूं, क्योंकि आप UPPSC के चैनल पे हैं और यहाँ पे UPPSC से जुड़ी हुई सभी जानकारियाँ आप तक पहुँचनी चाहिए। तो चलिए, अब आपको एक नई तिथि मिल गई है और निश्चित तौर पर मैं हमेशा कहता हूँ कि जब भी आयोग एक नई तिथि जारी करता है तो तिथि अमर हो जाती है, क्योंकि आपके दिमाग में, आपके जहन में वो तिथि हमेशा घूमना चालू कर देती है। तो जो बच्चे दो हज़ार अठारह की मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे थे, 2019 के मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे थे, खंड शिक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी कर रहे थे, सहायक समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की प्रारंभिक परीक्षा 2016, इसकी मुख्य परीक्षा, इसके अलावा 2020 का जो प्रीलिम्स एग्जाम था आपका, सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2020, तो सभी तिथियां घोषित हो चुकी हैं। इसके मुख्य परीक्षा तक की डेट दे दी है आयोग ने। तो 2020 और 2021 इन दोनों का मिला जुला ये पूरा कैलेंडर है और ये कैलेंडर आप लोग एक एक डेट को देखेंगे। सबसे पहले बात करते हैं आ, सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा आपकी मुख्य परीक्षा एक ये पेंडिंग थी आपकी, और ये मुख्य परीक्षा थी पीसीएस मेंस 2019। 2019 का जो मेंस था ये पेंडिंग था, तो इसकी तिथि आ चुकी है। और देखो इसका कैलेंडर जो आता है वो एग्जाम के पास ही आता, लेकिन आयोग ने तिथि दे दी है। अब पता नहीं तब तक स्थितियां मुझे लगता है सामान्य हो जाएंगी, कुछ ना कुछ सरकारी निर्देशों के तहत ही आयोग ने कार्य किया होगा। और ये बहुत ही मतलब इस समय जो आयोग के अध्यक्ष हैं निश्चित तौर पे बहुत सराहनीय है और बहुत अच्छा कदम वो उठा रहे हैं। तो 25 जुलाई की तिथि आ गई है। बच्चे जितने भी हैं 2019 वाले सभी की 25 जुलाई की तिथि आ चुकी है। 25 जुलाई 2020 से आपका एग्जाम प्रारंभ होंगे। इससे पहले आपकी सभी प्रक्रियाएं पूरी हो चुकी हैं और आपका जो कैलेंडर है अपनी तैयारी प्रारंभ कर देना है फिर आपको। तो जो पीसीएस मेंस 2019 था उसकी तिथि 25 जुलाई आ चुकी है। इसके बाद खंड शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा, ये एग्जाम निकला था तो 16 अगस्त इसकी तिथि दी गई है। 16 अगस्त में इसकी तिथि है और आप सभी को जो है इसे भी ध्यान से करना होगा सभी बच्चों को।
ठीक है, तो ये भी आपका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम है। तो खंड शिक्षा अधिकारी बड़ी संख्या में बच्चों ने इसमें फॉर्म भी भरे थे, बहुत समय बाद वैकेंसी भी आई थी और ये तिथि बढ़ गई थी, तो कोविड के कारण बढ़ी थी। तो अब इसकी, इसका जो अगली तिथि आई आप लोगों की, अब तैयारी फिर से प्रारंभ कर दीजिए। 16 अगस्त है। जितने भी बच्चे खंड शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा को देंगे उनकी तिथि आ चुकी है 16 अगस्त 2020। ठीक है, अब चलो आगे बढ़ते हैं। अब आगे एक एग्जाम बड़ा ये काफ़ी समय से पेंडिंग है। देखो और कई एग्जाम दिए हैं, कंप्यूटर सहायक का एग्जाम है ये 23 अगस्त को है, लेकिन जो एक एग्जाम बड़ा पेंडिंग रहा ये समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2016, ये मतलब एग्जाम बहुत पेंडिंग था और इसकी फाइनली तिथि आ चुकी है। ये तिथि आपकी तेरह सितंबर की दी गई है। आयोग ने तिथि तेरह सितंबर दिया है, तेरह सितंबर 2020, तो ये तिथि आ गई है। ये समीक्षा अधिकारी वालों के लिए गुड न्यूज़ है। और आगे भी देखते हैं इसकी मुख्य परीक्षा को लेकर के भी आयोग ने शायद तिथि जारी की है, तो मुख्य परीक्षा कब होगी वो भी देख लेते हैं। ठीक है, तो समीक्षा अधिकारी को लेकर के आज़ाद UPPSC Academy में आपको क्लासेस भी कराएंगी, खंड शिक्षा अधिकारी को लेकर के भी क्लासेस होंगी और UPPSC Exam को लेकर के भी क्लासेस होंगी। इसके बाद ये आपका एक सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी मुख्य परीक्षा इसकी पेंडिंग थी, तो ये आपकी ये भी आपका जैसे कि ये आपका एग्जाम हो रहा था पीसीएस प्रीलिम्स, तो इनका दोनों का एक साथ होता है, है ना, लेकिन मेंस अलग अलग होता है। तो प्रीलिम्स तो आपका इनका एक साथ हुआ था और जो आपका पीसीएस मेंस है ये आपका जो है 25 जुलाई है, लेकिन जो फॉरेस्ट सर्विसेज को लेकर के है स्टेट राज्य स्तर पर वो आपकी 19 सितंबर को कर दी गई है। तो ये तिथि ध्यान रखिएगा, जितने भी फॉरेस्ट वाले छात्र हों वो देख लीजिएगा। अब ये कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट एग्जाम हो जाएगा क्योंकि ये पीटी का एग्जाम है, पीसीएस मेंस 2020 की बात है, पीसीएस मेंस 2020 की बात है। तो ये तिथि आ गई है सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2020 और सहायक वन संरक्षक देखिए एक साथ हो रहा है ना, पूरा पीटी एक साथ ही होता है जैसा कि मैंने आपको बताया। तो प्रीलिम्स एग्जाम इसका है आपका, ये डेट आ गई है, बिल्कुल रट लीजिए डेट फिर से, आईएएस एग्जाम के एक सप्ताह बाद ही है, 11 अक्टूबर को एग्जाम है, 11 अक्टूबर को। तो आईएएस का 4 अक्टूबर को है, ये 11 अक्टूबर को दे दिया गया है। आयोग ने मतलब UPPSC के तर्ज पे ही पूरा काम किया है, UPPSC के आगे पीछे सारी तिथियों को रखा है। इसका मेंस भी UPPSC के मेंस के बाद ही आ, रखा गया है। UPPSC का भी जुलाई में है, इसका भी जुलाई में ही आयोग ने रखा है। तो अब आगे बढ़ते हैं, आ, अगली परीक्षा आपकी ये तो सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा से है, तो ये आप देख लीजिएगा जो बच्चे इसकी तैयारी कर रहे हो। उद्योग विभाग को लेकर के एक डेट दे दी गई है, इसकी स्क्रीनिंग परीक्षा 2016 काफ़ी पेंडिंग है अभी, और नॉन टेक थी ये, तो इसका 22 नवंबर को एग्जाम था। अब खंड शिक्षा अधिकारी की मुख्य परीक्षा की तिथि भी आ गई है, ये आपकी कब है, 6 दिसंबर का एग्जाम है। ठीक है, अब चलिए कम से कम एग्जाम होने शुरू हो जाएंगे 6 दिसंबर का, और आप लोगों की जो निगेटिविटी है, नकारात्मकता है, सब खत्म हो जाएगी। तो 6 दिसंबर का ये एग्जाम आपका, ये आप एक बार देख लीजिएगा। इसके बाद समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी मुख्य परीक्षा को लेकर के जो 2016 का है, ईश्वर करे एग्जाम जल्दी से जल्दी हो, बड़ी बड़ी बड़ा समयावधि भी हो गया, बच्चे बड़े निराश भी हैं इसमें। तो ये आपका बारह बाईस दिसंबर को है, बाईस दिसंबर 2020 को ये तिथि आई है। अब आपका UPPSC मेंस 2020, भगवान न करे अब कोई डिले हो किसी तरीके का, तो ये तिथि आपकी जनवरी में आई है, आईएएस एग्जाम के बाद ही है ये पूरा, और इसको 22 जनवरी 2021 में डेट गई है, ठीक है। तो मतलब समीक्षा अधिकारी के एक महीने बाद ये एग्जाम होगा, समीक्षा अधिकारी की मुख्य परीक्षा के बाद। तो ये आपका इसका जो पीसीएस मेंस दिया है इन्होंने 22 जनवरी 2021 को दिया है। और जो फॉरेस्ट सर्विसेज का है, जो प्रीलिम्स और ये एक साथ हुआ था लेकिन इसका मेंस अलग अलग हुई होता है, तो ये आपका फरवरी में है, तेरह फरवरी को ये एग्जाम होगा। तो चलिए इस तरीके से आपकी जो सबसे इंपॉर्टेंट डेट है, सबसे पहले पीसीएस 2020 वाले, ये जितना इसमें भीड़ बहुत ज़्यादा होती है, तो ये आपकी 11 अक्टूबर की डेट है। और मुख्य परीक्षा 2019 जो होना था वो आपकी ये 25 जुलाई है, और खंड शिक्षा अधिकारी वाले 16 अगस्त है। और बाकी जितने भी बच्चे जो भी अन्य एग्जामों को देख रहे थे एक बार देख लीजिएगा, तेरह परीक्षाओं को लेकर के नोटिफिकेशन आयोग ने जारी किया है। लेकिन आगे आयोग ने एक बात हमेशा ये टर्म्स एंड कंडीशन में डाल दी जाती है कि विशेष परिस्थितियों में तिथियों में परिवर्तन किया जा सकता है और परीक्षा नियंत्रक यहाँ पर ये साइन है। तो एक बार इसे सत्यापित कर लीजिएगा, आप लोग का नोटिफिकेशन आ गया है। बच्चों अब तैयारी पे लगिए, ईश्वर करे कि अपडेट ना बढ़े और आप लोग अच्छे से तैयारी कर पाएँ। फॉर्म सभी ने भर ही दिया होगा, आयोग ने थोड़ा सा एक ये आप लोग का इशू था फोटो अपडेट को लेकर के, तो वो भी देख लीजिएगा क्योंकि आज मेरे ख्याल से अंतिम तिथि है, तो फोटो अपडेट आप जरूर टाइम से कर लीजिएगा, नहीं तो फिर इसके बाद अवसर नहीं मिलेगा। ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, आभार, धन्यवाद।